नमस्कार दोस्तों, निफ्टी चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको कहा था कि यहाँ पे 19,563 के ऊपर आपने कॉल लेनी है, ऊपर टारगेट 19,600 और फिर 680 बताया था, पर ये 600 तक ही सारा दिन इसने बिता दिया, तो इसलिए इसमें कोई ख़ास मोमेंटम देखने को नहीं मिला। तो इसमें हमें कोई ख़ास ट्रेड भी नहीं मिली, 10-15 पॉइंट ही मिले, कोई ख़ास नहीं मिला। तो अब हम आते हैं रुपये पर। देखिए रुपया जैसे कि मैंने बताया था कि 82.3 स्टॉप लॉस रखना, ये 80.36 तक गया, फिर वापस नीचे की ओर यहाँ पे एक लंबी शेडो बन गई, मतलब यहाँ पे एक स्ट्रगल हो रही है, जो मैंने स्टॉप लॉस बताया था कि यहाँ से गिरावट आ सकती है, तो आपने सेल साइड ही रहना है यहाँ पे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है टेक्निकली चार्ट पे, ये देखिए, ये देखिए, इसीलिए मैं स्ट्रेस दे रहा हूँ यहाँ पे सेल के लिए। तो यहाँ पे सेल सेलिंग के चांस ज़्यादा हैं। अब अपने स्टॉप लॉस को यहाँ पे सेल करके 82.36 भी रख सकते हैं और नीचे की ओर आपने फिर बाय करना है 81.82 में। यहाँ पे जब तक ये नहीं आता तब तक आपने दोबारा बाय नहीं करना, ध्यान रखना इस चीज़ का। आपने बाय करना है 81.90, सोची सॉरी 81.90, जहाँ जो मैंने ये पहले भी यहीं से बाइंग आई थी, तो ध्यान रखना यहाँ पर हमने बाय करना है 81.90 और यहाँ पे स्टॉप लॉस 81.828 का रखना है। तो ये था रुपये में। देखिए दो स्टॉक ही मुझे एक अच्छे लगे चार्ट पे, एक तो था इंडस बैंक जिसने एक अच्छा ब्रेकआउट दिया है, 1123 इसकी सपोर्ट है और 1240, 273 इसके ऊपर के रेजिस्टेंस है। दूसरा जो स्टॉक मुझे अच्छा लग रहा है चार्ट पे वो है आईसीआईसीआई बैंक, 943 इसकी सपोर्ट है, इसने ब्रेकआउट दिया है। ऊपर के जो टारगेट है 956 और 985 के हैं। अब हम आते हैं FINNIFTY के चार्ट पर। देखिए FINNIFTY क्या कहती है। FINNIFTY में आपने देखिए हर डिप को बाय करना है, 19,510 तक के डिप को बाय करना है, 19,400 कॉल, और स्टॉप लॉस रखना है 19,490। और जैसे ही ये 490 टूटेगा तो आपने इसमें भी पुट साइड हो जाना है और नीचे की ओर आपको जो डाउन साइड मिलेगी एक भारी गिरावट देखने को मिल सकती है, फिर जो आपको लेके जाएगी कहाँ तक, 19,448, 390, 372 और 330 तक आपको रिट्रेसमेंट देखने को मिल सकती है, मतलब भारी गिरावट एक आपको देखने को मिलेगी। इसका जो स्टॉप लॉस रखना है वो रखना है 510, ये आपका स्टॉप लॉस होगा। ऊपर की ओर कॉल में आपने क्या करना है, यहाँ पे आपने मान लीजिए कॉल ले ली 19,400 की 19,510 के पास, तो आपका टारगेट होगा 19,556, 19,563। यहाँ पर भी अगर मान लो फ्लैट खुलती है FINNIFTY, ये देखिए अगर मान लो यहाँ पे फ्लैट भी खुलती है तब भी बाय कीजिए, पर इसमें फिर जो एसएल होगा वो भी छोटा सा रखना है 19,550, ज़्यादा बड़े बड़े एसएल नहीं रखने। फिर आपको जो मिलेगा वो मिलेगा 19,622 और फ्रेश ब्रेकआउट जो इसमें आएगा वो यहाँ आएगा। यहाँ पे आपने 19,500 की कॉल दोबारा लेनी है 19,622 के ऊपर। वो ब्रेकआउट एक अच्छी रैली भी देगा क्योंकि उधर जो निफ्टी बैंक निफ्टी के जो फंसे हुए लेवल है वो भी निकल जाएंगे, तो एक हमें अच्छी रैली देखने को मिलेगी। तीनों इंडेक्स एक साथ भागेंगे फिर, जो आपको लेके जाएंगे 19,663, 683, 724, 825 और ऊपर की ओर 19,863 और 922 तक के टारगेट मिल सकते हैं। मतलब मैं इसका भी पोजीशनल टारगेट आपको दे रहा हूँ 19,900 और इस टाइम ये है 19,583 पे। यहाँ पे अगर कल 19,622 के ऊपर ये डेली बेसिस पे क्लोजिंग देती है FINNIFTY, तो आपको आने वाले टाइम में 19,900 FINNIFTY में भी देखने को मिल सकता है। तो ये था हमारा trade setup Nifty, bank Nifty और की दूसरी वीडियो में दे दिया है और FINNIFTY का इस वीडियो में। साथ में हमने दो स्टॉक दे दिए हैं और उसके साथ साथ रुपये का सेटअप भी बता दिया। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you, धन्यवाद।